कृष्ण दोस्तों, स्वागत है आपका कॉमिक्स माय लाइफ चैनल में। आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं महाभारत का एपिसोड एट। अगर आपने इससे पहले के सेवन एपिसोड नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल में रिलीजियस कॉमिक्स की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं महाभारत की आगे की कहानी। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी औसम कॉमिक्स के लिए। महाभारत लास्ट एपिसोड में कीचक का वध हो चुका था। अब कहानी को आगे बढ़ाते हैं। सुनकर दुर्योधन कर्ण से बोला, मेरी राय में हमें इसी समय मत्स्य देश पर आज चढ़ाई कर देनी चाहिए। सेनापति कीचक मर चुका है। यदि पांडव वहीं हुए तो वे राजा विराट की सहायता करने अवश्य आएँगे। फिर हम उन्हें पहचान लेंगे और उन्हें फिर बारह वर्ष वन में भटकना पड़ेगा। ठीक कहते हो, वैसे भी उनके अज्ञातवास में अब कुछ ही दिन शेष रह गए हैं, हमें शीघ्रता करनी चाहिए। तभी दुशासन बोल पड़ा, एक प्रसन्नता का समाचार और भी है। त्रिगर्त देश, त्रिगर्त राज भी विराट पर चढ़ाई करने वाला है। क्यों ना हम दोनों मिलकर अपनी सेनाओं को चढ़ाई करने की आज्ञा दें। ठीक है, सेनाओं को कूच करने का आदेश दे दिया जाए। त्रिगर्त राज की सेना ने राजा विराट की राजधानी को घेर लिया। भयानक युद्ध होने लगा। राजा विराट त्रिगर्त के राज की सेना का पीछा करते हुए दूर निकल गए। तभी दुर्योधन की सेना ने नगर को घेर लिया। दुर्योधन के सैनिकों ने विराट की साठ हजार गौएँ ग्वालों से छीन ली। ग्वाले भागकर राजनगर राजभवन में राजकुमार उत्तर के पास पहुँचे। अनर्थ हो गया राजकुमार, दुर्योधन की सेना ने भी नगर पर आक्रमण कर दिया है। उन्होंने हमारी साठ हजार गौएँ छीन ली और उन्हें हस्तिनापुर की ओर खदेड़ते हुए ले जा रहे हैं। ओहो, यह तो वास्तव में अनर्थ हो गया है, लेकिन हम क्या करें, कुछ समझ में नहीं आ रहा। हमारे पास तो कोई अच्छा सारथी भी नहीं है। तभी बृहन्नला के वेश में अर्जुन आगे बढ़ा। उसने बड़े कोमल शब्दों में राजकुमार उत्तर से कहा, राजकुमार, मैं अर्जुन का सारथी रह चुकी हूँ और धनुर्विद्या में पूर्णतः निपुण हूँ। आप तैयार हो जाइए, मैं आपका सारथी बनूंगी। अर्जुन उर्वशी के शाप की वजह से बृहन्नला बन चुका था और अज्ञातवास में था। अर्जुन राजकुमार उत्तर को रथ में बैठाकर युद्ध क्षेत्र की ओर ले गया, लेकिन कौरवों की विशाल सेना देखते ही राजकुमार घबरा गया और रथ से कूदकर भागने लगा। अर्जुन ने उसे झपट कर पकड़ लिया। राजकुमार, अगर तुम कौरवों के साथ युद्ध नहीं कर सकते तो तुम सारथी बनो, युद्ध मैं करूंगी।
युद्ध क्षेत्र के समीप ही एक शमी के वृक्ष पर पांडवों ने अपने शस्त्र छिपाकर रख छोड़े थे। अर्जुन वृक्ष पर चढ़ गया और वहाँ से अपना गांडीव धनुष और अन्य शस्त्र उतार लाया। अर्जुन ने गांडीव को चूमा और फिर निशाना साधकर कौरवों सेना पर बाण वर्षा आरंभ कर दी। गांडीव धनुष की टंकार सुनते ही गुरु द्रोणाचार्य आश्चर्यचकित रह गए। फिर बड़े प्रसन्न भाव से मुस्कुराकर बोले, अरे, यह तो अर्जुन के धनुष की गांडीव की टंकार है, उसी के धनुष से ऐसी आवाज़ निकलती है। अगर ऐसा है गुरुदेव, तब तो हमें फ़ायदा होगा। पांडव पहचाने जाएँगे और उन्हें फिर से बारह वर्ष का वनवास काटना पड़ेगा। दुर्योधन, पांडव इतने मूर्ख नहीं हैं कि वे समय से पहले अपने आप को प्रकट कर दें। जरा गणना करके तो देखो, पांडवों के अज्ञातवास के एक वर्ष का समय तो कभी का खत्म हो चुका है। अर्जुन की बाण वर्षा से कौरव सेना में भगदड़ मच गई। कौरव सेना घबराकर हस्तिनापुर की ओर भागी। राजकुमार उत्तर ने एक विजयी भाग के भाव में नगर में प्रवेश किया। एक सेवक ने महाराज विराट को सूचना दी, महाराज, राजकुमार उत्तर दुश्मनों पर विजय प्राप्त करके नगर में प्रवेश कर रहे हैं, उसका वीरोचित स्वागत किया जाए। तभी राजकुमार उत्तर ने बृहन्नला के वेश में अर्जुन के साथ राजसभा में प्रवेश किया। महाराज ने उनका स्वागत किया। हम तुम्हारे पराक्रम से बहुत प्रसन्न हैं राजकुमार। आज से हम तुम्हें अपनी सेना का प्रधान सेनापति नियुक्त करते हैं। क्षमा करें महाराज, यह विजय मेरी नहीं, अर्जुन की है। अगर अर्जुन मेरी सहायता नहीं की होती तो मैं कौरव सेना का सामना नहीं कर पाता। महाराज ने आश्चर्य से पूछा, अर्जुन कहाँ है अर्जुन? उत्तर ने बृहन्नला की ओर संकेत करते हुए कहा, यह अर्जुन ही तो है महाराज, जिन्हें आप कंकदेव के नाम से जानते हैं। वे महाराज युधिष्ठिर हैं। तो बाकी भाई कहाँ हैं और महारानी द्रौपदी वे कहाँ हैं? महाराज, आपके रसोई घर के प्रधान रसोई वल्लभ महाबली भीम हैं, ग्रंथिक और तंत्रीपाल नकुल और सहदेव हैं, और जिन्हें आप सैरंध्री के नाम से जानते हैं वास्तव में महारानी द्रौपदी हैं। महाराजा विराट और महारानी दोनों सिंहासन से उतरे और हाथ जोड़कर क्षमा याचना करते हुए बोले, क्षमा कीजिए, मुझसे बड़ी भूल हो गई, मैं आप लोगों को पहचान नहीं पाया। राजा विराट ने उनका बहुत स्वागत सत्कार किया। उन्होंने अपनी राजकुमारी उत्तरा का विवाह अर्जुन के साथ कर देना चाहा, किंतु अर्जुन ने यह कहकर कि राजकुमारी को मैं संगीत और नृत्य की शिक्षा देता रहा हूँ, यह तो मेरी पुत्री के समान है, इस संबंध को अस्वीकार कर दिया। किंतु राजा विराट के आग्रह पर अपने पुत्र अभिमन्यु के साथ उसका विवाह करा देना स्वीकार कर लिया। तब तक उनके विराट नगर में होने का समाचार द्वारका में भी पहुँच चुका था और वहाँ से कृष्ण और बलराम दोनों भाई भी विराट नगरी में पहुँच चुके थे। महाराजा विराट अब पांडवों के संबंधी बन चुके थे।
एक दिन राजा विराट की सभा में पांडवों के अतिरिक्त कृष्ण, बलराम और उनके अनेक पक्षधर राजा बैठे हुए थे तो बलराम बोले, युधिष्ठिर, मैं तुम्हें तथा दुर्योधन दोनों को ही समान रूप से स्नेह करता हूँ, लेकिन मैं दुर्योधन की अनीति और अन्याय से भी भलीभांति परिचित हूँ। मैंने उसे समझाने का कई बार प्रयास किया, लेकिन दुर्योधन तुम्हारा राज्य किसी भी हालत में लौटाने को तैयार नहीं हुआ। असल में दोष दुर्योधन का नहीं है, इस अनीति और अन्याय के लिए उसके कर्ण और शकुनी जैसे सलाहकार कहीं अधिक दोषी हैं। मैं एक बार फिर से कोशिश करके देखता हूँ। कौरवों की राजसभा में भीष्म पितामह, गुरु द्रोणाचार्य, कृपाचार्य और महात्मा विदुर जैसे महापुरुष भी हैं। वे इस अन्याय का विरोध अवश्य करेंगे। ठीक है कृष्ण, तुम प्रयत्न करके देख लो। वैसे मुझे उम्मीद तो नहीं है कि दुर्योधन बिना युद्ध किए पांडवों का राज्य वापस देगा, लेकिन भैया एक बार और प्रयत्न करके देख लेने में कोई बुराई भी नहीं है। हो सकता है बात दुर्योधन की समझ में आ जाए। कृष्ण पांडवों के दूत के रूप में कौरवों की राजसभा में पहुँचे। राजसभा में महाराज धृतराष्ट्र के अतिरिक्त भीष्म पितामह, गुरु द्रोणाचार्य, कृपाचार्य और महात्मा विदुर आदि कई अन्य महापुरुष मौजूद थे। कौरवों की इस महासभा में इस समय लगभग सभी महानुभाव उपस्थित हैं। मुझे महाराजा युधिष्ठिर ने दूत के रूप में यहाँ भेजा है। मैं आप सभी महानुभावों को महाराज युधिष्ठिर का संदेश सुनाना चाहता हूँ। शर्त के अनुसार पांडव बारह वर्ष का वनवास और एक वर्ष का अज्ञातवास काट चुके हैं, इसलिए नियमानुसार अब उनको उनका राज्य लौटा देना चाहिए। कृष्ण, आप तो बुद्धिमान व्यक्ति हैं, भला जीता हुआ राज्य कैसे लौटाया जा सकता है? और फिर पांडव तो अपने आप को महान योद्धा समझते हैं। युधिष्ठिर के संदेश को उत्तर में आप उससे कह दीजिएगा, यदि वह अपना राज्य वापस चाहता है तो युद्ध करके ले सकता है। दुर्योधन, जानते हो इस युद्ध का क्या परिणाम निकलेगा? केवल कौरवों का ही नहीं वरन उनके पक्षधर सभी अन्य राजाओं का भी सफाया हो जाएगा और राजा का नाश राज्य और प्रजा दोनों का सर्वनाश होता है। अगर तुम उन्हें राज्य नहीं देना चाहते तो ना सही, तुम उन्हें सिर्फ पांच गांव ही दे दो ताकि उन्हें कुछ तो संतोष हो जाए और युद्ध की विभीषिका से बचा जा सके। पांच गांव? आप पांच गांवों की बात कर रहे हैं कृष्ण? मैं तो उन्हें बगैर युद्ध किए सुई की नोक के बराबर भी भूमि नहीं दूंगा। यह मेरा अंतिम निर्णय है। ठीक है, मैं आपका संदेश युधिष्ठिर को सुना दूंगा, लेकिन फिर भी मैं कह रहा हूँ, समझदारी इसी में है कि आप उन्हें उनका राज्य वापस लौटा दें। कृष्ण की सलाह सुनकर दुर्योधन गुस्से से लाल पीला हो गया और जैसे ही कृष्ण उठकर दरवाजे की ओर बढ़े, वह दुशासन से बोला, दुशासन, बंदी बना लो इस ग्वाले को, मुझे सलाह देने चला है। कृष्ण हंस पड़े। आगे बढ़ता हुआ दुशासन ठिठक कर खड़ा हो गया। कृष्ण ने अपने पीछे चारों ओर बढ़ते सैनिकों को देखा और देखते ही देखते उन्होंने अपने शरीर को इतना विराट कर लिया कि कौरव सभा में भगदड़ मच गई। कृष्ण निर्विरोध वहां से निकल गए।
और फिर दोनों ओर से युद्ध की तैयारियाँ होने लगीं। दुर्योधन बलराम के माध्यम से एक बार फिर कृष्ण के पास पहुँचे और उन्हें अपने पक्ष में हो जाने के लिए कहा। किंतु कृष्ण ने कहा, दुर्योधन, एक और मेरी विशाल सेना है और एक और मेरी निशस्त्र। मैंने प्रतिज्ञा की है कि इस युद्ध में शस्त्र नहीं उठाऊँगा। अब तुम जो चाहो चुन सकते हो। दुर्योधन ने उनकी विशाल सेना मांग ली। अर्जुन कृष्ण को सहायक के रूप में पाकर प्रसन्न हो गया। कृष्ण अर्जुन के सारथी बने। फिर एक दिन कुरुक्षेत्र के रण क्षेत्र में कौरवों और पांडवों की सेनाएँ आमने सामने आ खड़ी हुई। कृष्ण ने अर्जुन का रथ पकड़कर दोनों सेनाओं के बीच में लाकर खड़ा कर दिया। तो दोस्तों, यहाँ महाभारत का एपिसोड एट यहीं पे समाप्त होता है। मिलेंगे फिर इसके अगले एपिसोड में। तो देखते रहिए comics my life channel. Channel पर फर्स्ट टाइम है, सब्सक्राइब कर लीजिए।